हलो फ्रेंड मेरे चैनल पर आप सभी लोगों का स्वागत है आज मैं बनाने जा रही हूं सोया चंग्स के शामी कबाब सोया चंग्स के बाब बहुत ही जादा टेस्टी बनते हैं वीडियो पसंद आये तो लाइक करना एक दम ना भूले मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें चलिए तो हम इसे बनाना शुरू करते हैं सबसे पहले सोया चंग्स को हमें द फ्लेम को, ओओ कर दें को इसे उबलते हुए दो मिनट हो चुके हैं फ्लेम को ओओ कर दें और इसे हलका से ठंडा होने दें सोया चंस ठंड़ा होने के बाद मैंने इसे एक पानी से धो लिया है और इस तरह से मुठी में दबा दबा कर इसका सारा पानी निकाल दिया है अब इसे जार में डाल दें एक छोटा टुकरा आद रखका और 10-12 पिस लहसन को भी इसमें डाल दें सोया चंस के साथ ये भी पिस जाएंगे इसमें पानी हमें बिल्कुल भी नहीं डालना है इसे ड्राई ही पिसना है सोया चंस को पिसने के बाद मैंने इसे इस प्लेट में निकाल लिया है इसे मैंने बारीक पिसा है इसमें मैं भूने हुए चैने का पॉर्डर यानि की सत्तू मिला रहीं बड़े चम्मच से एक बराचम्मच और आधा बराचम्मच मिला लें और इसी के साथ इसमें एक मीडियम साइज प्यास को इस तरह से बारीक काट कर मिला लें थोड़ी सी खटास लाने के लिए आधे नेम्बू का रस मिला लें दो पीसारी मिर्च को बारीक काट कर मिला लें थोड़ा सा धनिया पत्ता को अच्छे से दोने के बाद बारीक काट कर मिला लें आधी चम्मच गरम मसाला पॉडर मिला लें गरम मसाला पॉर्डर बनाने का लिंक आप हमारे डिस्क्रिप्टिन बॉक्स में देख सकती है एक चोथाई चमची लाल मिर्च पॉर्डर में ला ले वैसे तीखा आप अपने हिसाब से डाल सकती है एक चोथाई चमची खाली मिर्च पॉर्डर में ला ले एक चौथाई चमची जीरा पॉर्डर में ला लें आधी चमची नमक में ला लें अब सभी चीज़ों को बहुत अच्छे से मिक्स कर ले इसके छोटे-छोटे से पोर्शन लेकर इसे अच्छे से गोल करके शामी कबाब का शेप दें मैं यहाँ पर मेडियम साइज के शामी कबाब बना रही है चलिए अब हम इसे फ्राई कर लेते हैं यहाँ पर मैंने पैन को गरम करने के लिए रख दिया था शामी कबाब को हमें डिप फ्राई नहीं करना है शैलो फ्राई करना है कबाब को फ्राई करने के लिए तीन ब्राचमच पैन में तेल डाल दें तेल को गरम होने के बाद फिलेम को मेडियम कर ले धिरे धिरे करके चार-पांच शामी कबाब को पैन में डाल दें एक साथ बहुत जादा पीज को फ्राई नहीं करें एक साइड से इसे देर दो मिनट के करीब फ्राई होने दें पैन में तेल एक साइड में हो जाता है तो आप इस तरह से तोड़ा से इधा उधर कर लें तेल को हलके हलके हाथों से इसके साइड को चेंज कर दें थोड़ी देर बाद आप इसे पलट लें दोनों साइट से गोल्डेन कलोड़ाने तक आप इसे फराई कर लें इसे फराई करने में आपको चार से पांच मिनुट का टाइम लग जाएगा दोनों साइट से ये गोल्डेन हो चुके हैं इसे निकाल लें इसी तरह से कबाब का दूसरा बैच भी फराई कर लें आप इसकभाब को रोटी पराथा या दाल चावल के साथ खा सकते हैं या फिर आप इसे श्टाटर के रूप में महमानों को सर्व कर सकते हैं रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट करके बताएं दूस्य रेसिपी के साथ मैं फिर आओंगी तबतक के लिए ओके बाइ